वर्तमान समय में बहुत लोगों को नींद की तकलीफ़ हो रही है, सो नहीं पाते हैं। है ये भी आधुनिक युग की देन कि आदमी ने अपनी नींद गंवा ली। प्रकृति ने जब शरीर को जन्म दिया तो आप सहजता से सोते थे। बच्चा देखिए छोटा अठारह घंटे भी सोता है और भूख लगती है, खाते हैं और बच्चे को कभी कॉन्स्टिपेशन की कोई दिक्कत नहीं होती, बच्चे को कब्ज़ की तकलीफ़ कभी कभार हो जाती है कि उसमें कारण आ, कुछ ना कुछ उस दूध का दोष भी हो सकता है। आ, और ये भी हम कह सकते हैं कि कभी-कभी माता का दूध जैसा उसको मिल रहा है, तो अगर माता का शरीर में कुछ विकृतियां हैं तो वही विकृति दूध में होगी, वही बच्चे को जाएगी और फिर संभव है कि बच्चे को कोलाइटिस का दर्द हो सकता है या पेट उसका ख़राब हो सकता है। लेकिन नॉर्मली जनरली अगर हम देखें तो बच्चे मज़े से सोते हैं, मज़े से खाते हैं, खूब खेलते हैं, गिर जाते हैं हज़ारों बार, थकते नहीं, टूटते नहीं, कुछ नहीं होता है। लेकिन फिर जब दौड़ शुरू होती है पढ़ाई की, सर्टिफिकेट्स की, डिग्रीज़ की, परसेंटेज की, कहाँ आपको एडमिशन मिलेगा, कहाँ जॉब मिलेगी, देन वर्किंग आवर्स, देर तक काम करना, दिन भर कॉफ़ी पीते रहते, फ्री मिलती है ऑफिस में, फ्री की कॉफ़ी और फ्री की चिंता, फ्री की एंजाइटी, फ्री की ईर्ष्या आप, आपस में, अपने से जो बेहतर हैं शक्ल में, अकल में, रुपए में, पैसे में, उनसे द्वेष हो जाता है। और फिर बहुत सी इच्छाएं हैं, फिर भावनात्मक रिश्तों में परिवार के पत्नी, पति, बच्चे, बहन भाई, इनके साथ कुछ मनमुटाव हो गया, कुछ विवाद हो गया तो फिर तकलीफ़ आ जाती है और मन फिर वही बातें सोचता रहता है और कि ये क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ, उसने ऐसा क्यों कहा, उसने वैसा क्यों कहा। और ज़िंदगी में बड़ी उलझनें जो आई, <clears throat> इन्हीं उलझनों के कारण से मनुष्य ने अपनी नींद गंवा ली है। अगर मैं कहूँ दुनिया में सबसे ज़्यादा एलोपैथी की कौन सी दवा बिकती है, आपका अनुमान बिल्कुल सही है, वो नींद की गोली है, नींद की दवाई है। अगर मैं आपको कहूँ कि सबसे ज़्यादा सुख आधुनिक मशीनें, आधुनिक बेड बड़े अच्छे हो गए हैं, ये स्प्रिंग वाला बेड है, ये चार लेयर वाला फोम का बेड है, ये पॉलीफिल की कवर का गद्दा है, चादरें बड़ी अच्छी आ गई हैं, गद्दे बड़े अच्छे हो गए हैं, सब कुछ बहुत अच्छा है, एसी अच्छा है, हीटर अच्छा है।
पर नींद नहीं है। फिर नींद के लिए मुझे याद है एक बार विदेश में मैंने, कोई पंद्रह साल पुरानी बात है, वहाँ देखा कि वो बेच रहे थे कुछ ऐसी वस्तुएँ, फॉर एग्ज़ाम्पल तेल बेच रहे हैं कि आप ये स्लीपिंग ऑयल माथे पे लगाइए, लगाने से आपको नींद आ जाएगी। फिर मैंने देखा वहाँ पर अलग-अलग चाय बिक बिकती है, हर्बल टीज, कि आप ये चाय पीजिए तो आपको नींद अच्छी आएगी। फिर देखा वहाँ कैंडल्स बिकती हैं कि ये इन्फ्यूज्ड विद एसेंशियल ऑयल्स है, आप ये कैंडल अपने कमरे में जगाइए, आपको नींद अच्छी आएगी। फिर एक समय आया, मैंने देखा कि वो सब चीज़ें भारत में भी आ गई हैं। अभी उतने अनुपात में नहीं, लेकिन एक अमीर तबका या जो धनी वर्ग है, उनके पास ये सब खबरें भी हैं और वो सब खरीदारियाँ भी करते हैं कि इस गद्दे पे सोएंगे अच्छी नींद आएगी, ऐसा सिराना रखेंगे तो अच्छी नींद आएगी, ये कैंडल लाइट लगाएंगे तो अच्छी नींद आएगी, ये इसेंशियल ऑयल की कैंडल जगाएंगे तो अच्छी नींद आएगी, कैलेंडुला की चाय पिएंगे हर्बल तो नींद अच्छी आएगी। एक बहुत बड़ी बिलियंस ऑफ डॉलर वर्थ एक मार्केट खड़ी हो गई जो मनुष्य को नींद बेचती है। नींद तो नहीं मैं कहूँगी, नींद का एक ख्वाब का, नींद की एक चाह को वो बेचते हैं कि आइए ये हमारा सामान लीजिए और इससे आप अच्छे से सो जाएंगे। क्या हुआ आखिर, ऐसा क्यों हुआ कि जो चीज़ हमें कुदरत ने दी थी, प्रकृति माता ने हमको दी थी, और वो थी सुंदर नींद, वो नींद कहाँ चली गई और क्यों चली गई? और अब उस नींद के लिए देखिए मुझे बात करनी पड़ रही है। ये मेरा विषय है नहीं, पर क्या करूं, इतने प्रश्न आते हैं, इतने पत्र आते हैं, इतने लोग जो मुझे मिलते हैं, तो अक्सर कर उनकी तकलीफ रहती है कि उन्हें रात को नींद नहीं आती। दुख इस बात का हुआ कि उन्होंने योग Nidra को नींद लाने का साधन समझ लिया कि योग Nidra करेंगे तो हमारी नींद अच्छी हो जाएगी। पर मैं यह निवेदन कर देना चाहती हूँ, योग Nidra नींद के लिए नहीं है। योग Nidra, हाँ, उसका शरीर को लाभ हो सकता है कि आपका हाइपरटेंशन माने हाई बीपी, उच्च रक्तचाप, वो थोड़ा कम हो जाए, एंजाइटी इशू कम हो जाता है, जो बहुत मन दौड़ता रहता है उसको रोकने में भी। लेकिन योग Nidra का एक लक्ष्य है और वो लक्ष्य ये है कि आप अपने अवचेतन मन तक एक पहुंच बना सके। और दूसरा उसका लक्ष्य है कि हम शरीर नहीं हैं, आ, हम इंद्रियां नहीं हैं, इस अनुभूति को लेने के लिए ये एक यौगिक प्रक्रिया है जिसके द्वारा आप ये अनुभव ले सकते हैं। मन का विश्राम प्राप्त करना बड़ी बात नहीं थी, पर बड़ी बात ये थी कि इसकी एक आध्यात्मिक उपयोगिता है, एक यौगिक साधना है ये।
पर लोग मैंने देखा नींद के लिए योग Nidra को इस्तेमाल कर रहे हैं, तो फिर यही विचार किया कि क्यों ना मैं नींद लाने के लिए भी कुछ आपको साधन दे दूं। अजीब बात है, ये मेरा विषय नहीं है। मेरा विषय तो नींद से जगाना है। मेरा विषय आपको योग Nidra की अनुभूतियों में लेके जाना है कि आप नियमित रूप से योग Nidra करें। पर जिसकी सहज प्राकृतिक नींद ही सही नहीं है, वह व्यक्ति सच यह है कि योग Nidra भी नहीं कर सकता है। बहुत लोग योग Nidra के नाम पे खराटे भरते हैं, सो जाते हैं और फिर योग Nidra का जो लक्ष्य है वो भी पूरा नहीं हुआ और जब जागना चाहिए तब सो गए। तो अब आप सबकी इस समस्या को मैं एक समाधान देने जा रही हूँ। और अब आपको योग Nidra के बाद सिर्फ Nidra जो है ये हमारी अच्छी कैसे हो सके, उसके लिए आपको एक बहुत बढ़िया एक ऐसा सूत्र जो है वो मैं देने जा रही हूँ। एक ऐसा प्रयोग है जो आप करेंगे तो मुझे निश्चित रूप से आ, विश्वास है, क्योंकि ये अनुभव का विषय है। और सच तो ये है कि लोगों को जगाए रखना मुश्किल है, लोग सो इतनी जल्दी जाते हैं। पर जो लोग बहुत कुछ करके भी सो नहीं पाते, जैसे मैंने कहा, कैंडल्स, ऑयल्स, क्रीम्स, पोशन, सिराने, गद्दे, ये सब चीज़ों के बाद भी नींद नदारद है। अब थोड़ा इसका एक जो विज्ञान है उसे थोड़ा समझने की चेष्टा करिए। भौतिक विज्ञान का अगर हम बात करें तो शरीर में अगर पित्त की अधिकता है तो आपकी Nidra खराब होगी। शरीर में अगर हार्मोन्स का इम्बैलेंस है तो आपकी नींद जो है वो ख़राब होगी। अगर आपके पित्त का प्रकोप है, चाहे वो चमड़ी में हो, स्किन में हो, चाहे वो पेट में हो, तो भी आपको नींद नहीं आएगी। अगर आपके मानसिक तनाव है तो भी नींद नहीं आएगी। और भावनात्मक और रिश्तों के ये जो उलझने होती हैं, अगर इन्हीं में आप सारा समय उलझे रहते हैं तो भी नींद जो है वो आपको नहीं आएगी। सो हमें थोड़ा इस बात का ख्याल करना पड़ेगा। तो एक सुझाव है जो मैं आपको देना चाह रही हूँ कि सबसे पहले आप किसी अच्छे आयुर्वेदाचार्य से अपनी पल्स का डायग्नोसिस कराएं। अभी कोविड चल रहा है, अनफॉर्चुनेटली बहुत से वैद्य अभी मरीजों की नब्ज़ पकड़ने को राजी नहीं है, लेकिन थोड़ा अब समय अच्छा हो रहा है, कोविड कम हो गया है और बहुत जल्दी आपको ये सुविधा उपलब्ध आश्रम में भी हो जाएगी जहाँ वैद्य आपकी पल्स को देखे। अगर उसमें पित्त का प्रकोप है तो सबसे पहले उसका इलाज करना आवश्यक होगा। अगर आपके हार्मोन्स का इम्बैलेंस है, स्त्रियों के लिए अगर माहवारी ठीक समय पे नहीं आती है और अगर उनको फाइब्रॉइड की शिकायत है, पीसीओडी की शिकायत है, तो ये सब संकेत है कि उनके हार्मोन्स ठीक से नहीं चल रहे, तो उसके लिए उनको औषधि लेनी चाहिए। तीसरा, अगर आप बहुत तला हुआ, भुना हुआ, बहुत मसालेदार खाना रात्रि के समय पर खाते हैं और तुरंत बिस्तरे में चले जाते हैं, तो पक्का जानिए वो खाए हुए आपके जो मसालेदार भोजन हैं, बस वही आपको जगा के रखेंगे। देर शाम को अगर आप कॉफ़ी पीते हैं, स्ट्रॉन्ग कॉफ़ी पीते हैं या चाय बहुत स्ट्रॉन्ग पीते हैं, तब भी किन्हीं किन्हीं केसेस में मैंने ये देखा कि कॉफ़ी जगा देती है, आप सो नहीं पाएंगे। चिंता जगाती है, कॉफ़ी जगाती है, मसाले जगाते हैं, हार्मोन्स भी जगा देते हैं और हमारी इच्छाएं भी हमको जगा देती हैं। आपके किसी प्यारे को मिलना है, कोई दूर से आ रहा है, कोई शादी है, कोई फंक्शन है, एक्साइटमेंट है, लॉट ऑफ एक्साइटमेंट, अब कहाँ से नींद आएगी, गड़बड़ हो गई। तो शरीर के एंगल को सही करिए। अगर आपके वात पित्त कफ प्रकुपित हैं, वायु बिगड़ी हुई होगी तो भी नींद नहीं आएगी, पित्त बिगड़ा होगा तो भी नींद नहीं आएगी, और कफ बढ़ा हुआ होगा, माने साइनसिस ब्लॉक हैं आपके, तो भी नींद नहीं आएगी। तो पहले शरीर के पक्ष को ज़रूर देख लीजिए कि आपका शरीर जहाँ तक हो सके बैलेंस्ड होना चाहिए। अब शरीर बैलेंस्ड करने के लिए मेरा सुझाव है हल्का खाएं, जैसे हम आश्रम में कर रहे हैं। और मुझे बड़ी खुशी है बहुत लोगों ने इस बात को समझने के बाद अपने घरों में इसे लागू किया है, और वो है सिर्फ दो ही समय खाना। एक बार आप साढ़े नौ दस बजे खाइए सुबह, और फिर आप खाइए शाम को, माने साढ़े पाँच छः बजे। फिर इसके बाद कुछ ना खाइए बिल्कुल। अगर आप इस नियम का अच्छे से पालन करेंगे तो होगा ये कि जो आपने खाया है वो बहुत अच्छे से पच जाएगा और धीरे-धीरे समय के साथ आपके जो शरीर में वात पित्त कफ है, इसका थोड़ा बैलेंस जो है ना वो सही होने लग जाएगा। दूसरी बात, जब आप सोने की तैयारी क्या करें, सोने की तैयारी बहुत सिंपल रखिए। एक तो आपका शाम का जो भोजन है साढ़े पाँच छः बजे, लेट से लेट सात बजे, इससे लेट करेंगे तो फिर आप बड़ी खुशी से तैयार रहिए रात ना सोने के लिए। और दूसरी बात, अगर आप सो भी गए, कई हैं ऐसे जो खा पी के भी सो जाते हैं, पर फिर क्या है, उनका पाचन बिगड़ेगा, उनका डाइजेशन ख़राब होगा, उनका जो सिस्टम है वो डाउन हो जाता है, जिसको हम कहेंगे ओवरलोडेड हो जाता है। तो वो ओवरलोडेड सिस्टम रहेगा तो 10-15 साल में किसी न किसी रोग का प्रगटाव हो जाएगा। फिर क्या करेंगे? फिर डॉक्टरों के पास जाएंगे और फिर दवाइयाँ खाएंगे और दवाइयों के जो साइड इफ़ेक्ट्स होते हैं फिर वो भोगेंगे। इससे बेहतर है कि थोड़ा खाने की टाइमिंग आप सही कर लीजिए। शाम के भोजन के बाद हो सके तो, पॉसिबल हो तो सैर करिए। अगर आप सैर नहीं कर सकते हैं किसी कारणवश तो घर में वज्रासन में बैठ जाइए। वज्रासन में अगर आप 10 से 15 मिनट बैठते हैं और उसमें जो आपके पाँव का बायां अंगूठा है उसको दबा दीजिए दाएं अंगूठे के साथ, और आप 15 मिनट अगर बैठ गए या 10 मिनट बैठ गए, यथाशक्ति 20 मिनट बैठ जाएं, तो आपके पाचन में बहुत बहुत सुविधा हो जाएगी। रात्रि चर्या का नियम है, ayurveda कहता है कि एक घुटने तलक टांगे और कोहनी तलक बाहें और चेहरा, इसे सर्दी में गुनगुने पानी से और गर्मी में ठंडे पानी से आप धो लीजिए, सुखा लीजिए। सुखा लेने के बाद गर्मी में नारियल के तेल से, सर्दी में तिल के तेल से आप पाँव की तली को मालिश कीजिए। और ये कान का जो सॉफ्ट पार्ट होता है, नरम हिस्सा होता है, इसके, इसका, इसको अंग्रेजी में ईयर लोब बोलते हैं। hindi में आप मुझे बताइएगा इसे क्या कहते हैं। तो जो नरम हिस्सा है कान का, इसकी भी मालिश करिए और सिर के तालू में यहाँ पर एक आधी चम्मच तेल यहाँ भी डालिए और अपने ही हाथों से अपने शीश की सेवा कीजिए, अपने हाथ जगन्नाथ। ये कर लेने के उपरांत आप बिस्तर में जाइए और तुरंत लेटिए नहीं, बैठ जाइए, जैसे कि साधना के लिए बैठने लगे, 10 मिनट 15 मिनट जितनी देर मंत्र जप करें, श्वासोच्छ्वास करें, या कोई शास्त्रीय संगीत रात्रि के जो राग होते हैं या आप वो सुन लीजिए। और फिर उसके बाद आज आप सबके लिए जो मैं ख़ास चीज़ लेकर के आई हूँ और वो है Nidra नाम से एक track है जो आपको मिल जाएगा हमारी एप्लीकेशन Amrit Varsha में ये track मौजूद होगा। इस track को आप ऑन कर लीजिए मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मालूम है कि Amrit Varsha App में जाना कैसे है, उसका तरीका क्या है। मेडिटेशंस के सेक्शन में इसको डाला है तो वहाँ Nidra नाम से ये आप track ऑन कर लीजिए, लाइट बंद कर लीजिए, फ़ोन्स ऑफ कर लीजिए। फ़ोन के लिए मैं ज़रूरी एक बात और भी कहना चाहती हूँ कि फ़ोन को एयरप्लेन मोड में अगर रखें तो ज़्यादा बेहतर, पूरा बंद कर दें तो सबसे उत्तम। फ़ोन आपके चालू न रहें, सिरहाने के पास फ़ोन रख के बैठ के देर तलक सोशल मीडिया चेक करते रहें, फ़ोटो चेक करते रहें, अपनी अच्छी तस्वीरें देख के खुद ही खुश हो लें और दूसरों की तस्वीरें अच्छी देख के जलते रहें कि अरे हम तो वहाँ गए नहीं, ये कैसे चले गए। मन को काहे उलझनों में डालना। हो सके तो आ, आपका सोने का समय अगर नौ है या दस है तो दो घंटा पहले सोशल मीडिया से अपने आप को ऑफ कर लीजिए। इसे मैं कहती हूँ सोशल मीडिया का उपवास। उतनी देर के लिए आप फ़ोन को ऑफ कर दें और फिर जब आप अपने बिस्तर में बैठ गए, इनिशियल थोड़ा सा शरीर को विश्राम में दे लिया, फिर लेट जाइए और उसके बाद क्या करना है ये हमारे nidra track में आपको मिल जाएगा। और मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरे द्वारा इस track के साथ आपकी प्राकृतिक अच्छी वाली नींद जो है सो वापस आ जाएगी। हालांकि ayurveda में बहुत सुंदर औषधियाँ हैं, ब्राह्मी है, जटामांसी है, अविपत्तिकर है। ये एक ऐसे रसायन हैं जो आपके मस्तिष्क को बहुत काम करते हैं, रिलैक्स करते हैं। लेकिन फिर भी मेरा सुझाव है कि अपने वैद्य से ज़रूर पूछ लें, क्योंकि हर व्यक्ति का शरीर अलग है, उसकी आवश्यकता अलग है, तो ये वैद्य ज़्यादा अच्छा बता पाएगा कि क्या चीज़ आपके अनुकूल रहेगी। तीनों या एक या दो औषधियाँ आपके लिए अच्छी रहेंगी। सो इस Nidra के साथ मैं उम्मीद करती हूँ कि आपकी अच्छी नींद आपको मिल जाए, आप खूब आनंद से छः से आठ घंटे सो पाएँ। स्वप्न आए भी तो गुरु के आए, किसी तीर्थ में हो, गंगा किनारे हो, किसी पर्वत पर हो, शिविर में हो, ध्यान कर रहे हो, गुरु सेवा कर रहे हो, फूल देख रहे हो, तितलियों से खेल रहे हो, स्वप्न आए भी तो ऐसे ही आए। और वो तभी होगा जब आप दिन में अपने संस्कारों को अच्छा रखेंगे, विचारों को अच्छा रखेंगे, तो आपके आचरण का, आपके विचारों का, आपकी भावनाओं का असर आपके Nidra पर आता है। अगर हम इस सब चीज़ों का ख्याल रखेंगे, साथ ही साथ आपका आहार सुपाच्य और तला, खट्टा, बासी, प्रोसेस्ड, रिफाइंड, रिफाइंड जो है थोड़ा इससे दूर रहिए। अगर काट सके तो बिल्कुल काट दीजिए।
और शरीर हमारा ईश्वर का बनाया हुआ मंदिर है। सच्चिदानंद परमात्मा यहीं पर मौजूद है। आपके इस शरीर के रोए रोए में, आपकी चेतना में आपका आत्मा ही है वो। इसलिए इस देह का सदुपयोग करिए, इस देह का दुरुपयोग नहीं करिए, इस शरीर को स्वस्थ रखिए और जानिए इस शरीर में हम बहुत लंबा नहीं रहने वाले। ये खेल साठ, सत्तर, अस्सी साल, पता नहीं, कईयों का तो चालीस, मैं तो सुन रही हूँ, आप भी सुन रहे होंगे। मृत्यु कब किसकी आ जाए ये उसका जीवन उसके प्रारब्ध पर निर्भर होता है। आयुष का संबंध हमारे कर्म से भी होता है। सो मालूम नहीं ना ये शरीर कितना समय रहेगा और कब इसके प्राण पंखेरू उड़ जाएंगे। तो काहे को संसार की चिंता करनी, काहे को संसार के लिए मारे मारे फिरना। थोड़ा समय स्वयं को दीजिए। अनुशासन, साधना, समर्पण, ईश्वर भक्ति, गुरु भक्ति और प्रतिक्षण प्रार्थना करते हुए जीवन को आप जिएं। मेरी ओर से आप सबको बहुत शुभकामनाएं। आपका शरीर स्वस्थ रहे, आपका मन स्वस्थ रहे, आपका जीवन साधना सुमिरन के साथ भरपूर हो जाए। मेरे इन सुझावों को आप लागू कर पाएं, सुन के भूल न जाएं और आपके जीवन का ये हिस्सा हो जाएं। इसी अभिलाषा के साथ आप सबके लिए यह नया Nidra track समर्पित है। ओम।